नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ho'oponopono prayer के बारे में। ये प्रेयर बहुत ही मैजिकल प्रेयर है और बहुत जल्दी भी रिजल्ट देती है और इसी के बारे में आज आपको मैं बताऊंगा कि इसका यूज़ कब और कैसे किया जाता है और कब आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। ये प्रेयर चार फ्रेजेस में होती है, जैसा कि आप सभी को पता होगा। अगर आप न्यू हो तो बता दे रहा हूँ। I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Original जो ho'oponopono prayer है वो काफ़ी लंबी है, पूरे सेंटेंस की तरह, एक स्क्रिप्ट की तरह है, लेकिन मोस्टली लोग अगर यूज़ करते हैं तो इन चार फ्रेजेस से यूज़ करते हैं इसको। और उतना लंबा जाने की भी ज़रूरत नहीं होती, कई बार कई बार होती है, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम उतनी ज़रूरत नहीं होती। आप इन चार फ्रेजेस से ही इसको यूज़ कर सकते हो। और ये मोस्टली मैं बोलूँगा या फिर सिर्फ उन्हीं लोगों को बोलूँगा यूज़ करनी चाहिए जो अपने अंदर बहुत ज़्यादा गिल्ट लेकर बैठे हैं। यानी अगर कोई पास्ट ट्रॉमा है और आपको लगता है कि आपके अंदर उसका गिल्ट बहुत ज़्यादा है, कि आपने कुछ गलत किया उसकी वजह से वो ट्रॉमा क्रिएट हुआ, या फिर आपको लगता है कि आपने अपनी लाइफ में कोई गलती की और उसका गिल्ट आपके अंदर है। यानी गलती अगर है तो गलती प्रॉब्लम नहीं है, गलती का गिल्ट अगर आपके अंदर है तो वो प्रॉब्लम है। तो गिल्ट बेसिकली शेम, कि अपनी नज़रों में आप अपने आप को देखते हो कि आप अपने किसी एक्ट की वजह से बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हो या आपको लगता है सामने वाला पर्सन आपको कभी माफ़ नहीं करेगा। अगर ऐसी किसी भी तरह की सिचुएशन में आप हो जिसका गिल्ट या शेम आपके अंदर है तो इस जगह पर आप उसको यूज़ कर सकते हो, यानी इस जगह पर आप ho'oponopono prayer को यूज़ कर सकते हो। एक तो मैंने डिटेल में वीडियो अपलोड की थी, वो मैंने काफ़ी टाइम जब पहले मैं क्लासेस लेता था तो क्लासेस के टाइम पे मैंने वो ho'oponopono prayer क्लासेस में कराई थी, तो वो क्लासेस वाली ही मैंने यूट्यूब पे डाली थी। तो आप चाहो तो उसको भी सुन सकते हो, वो भी आपकी डेफिनेटली हेल्प करेगी। और चाहो तो नॉर्मली भी इस तरीके से, जैसे मैं अभी आपको बताऊंगा, इस तरीके से भी आप कर सकते हो इसका यूज़। सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि आप अगर ho'oponopono prayer का इस्तेमाल कर रहे हो और आपके अंदर कोई भी किसी भी तरह का गिल्ट है तो आप उस गिल्ट को रिलीज़ करने के लिए इस प्रेयर को कर रहे हो। इवन दो आप सामने वाले से एक्सपेक्ट कर रहे हो कि वो आपको माफ़ कर दे, स्टिल आप इस वाइब्रेशन में रह करके इसको मैनिफेस्ट नहीं कर सकते। क्योंकि जब आप इस वाली वाइब्रेशन में रहोगे ना कि मेरी कोई गलती है और सामने वाला मुझे माफ़ ही नहीं कर रहा या कभी नहीं करेगा, या मैंने कभी कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से आज मैं शर्मिंदा हूँ या आज मुझे पछतावा होता है उस बात का, तो ऐसे टाइम पे करंट रियलिटी में आपको जो भी चीज़ें दिखती है उसको एक वक्त के लिए साइड करके, वो इंपॉर्टेंट है उसको आप रिलीज़ करोगे, लेकिन डायरेक्टली आप उसको रिलीज़ नहीं कर सकते। जैसा अब्राहम हमेशा कहती हैं कि आप एक ऐसे यूनिवर्स में रहते हो जहाँ पर चीज़ों को पुश करके उसके अगेंस्ट जा करके उसको दूर नहीं कर सकते। आप उसके बारे में जितना बात करोगे वो आपकी लाइफ में उतना ज़्यादा मैनिफेस्ट होता रहेगा, क्योंकि हमारा हर एक थॉट एक वाइब्रेशन है और जितना थॉट्स हम क्रिएट करते हैं उतना ज़्यादा वाइब्रेशंस हम क्रिएट करते हैं। यानी थॉट है जो वाइब्रेशन है, और जो कंटिन्यूस थॉट्स एक के बाद एक आते चले जाते हैं वो प्रैक्टिस्ड वाइब्रेशन है।
और जब आप प्रैक्टिस वाली वाइब्रेशन में आ जाते हो तो आप मैनिफेस्ट करते हो उस चीज़ को, चाहे वो चीज़ अच्छी हो चाहे वो चीज़ बुरी हो। जब आपके अंदर गिल्ट होता है किसी बात को लेकर के, तो वो पुरानी जो बात होती है, जिस बात का गिल्ट है, उस चीज़ को लेकर के आपका माइंड दिन भर सोचता रहता है या बार बार कंटिन्यूसली सोचता रहता है। अब उसकी वजह से आपकी एक नेगेटिव वाइब्रेशन एक्टिवेट हो जाती है और वही नेगेटिव वाइब्रेशन बढ़ती चली जाती है, आपको और चीज़ें याद दिलाती रहती है, आपकी रियलिटी में और चीज़ें होने लगती है। इससे फिर एक टाइम आता है जहाँ पर आप पूरा परेशान हो जाते हो और उस जगह से निकल नहीं पा रहे होते, वहाँ पे आप स्टक हो जाते हो। और अब्राहम ये भी कहते हैं कि स्टक एक्चुअल में कुछ नहीं होता, आप अपने आप को या तो हमेशा बेहतर बना रहे हो या तो पहले से बेकार बना रहे हो। बेकार यानी वर्स्ट अगर हम बोलते हैं अपनी फीलिंग्स के तौर पे। और जितना आप पहले से नेगेटिव फील करते जा रहे हो उतना आप रेजिस्टेंस में दबते जा रहे हो। अब इस जगह पर आप देखोगे आप ho'oponopono से गिल्ट को रिलीज़ करने वाले हो, क्योंकि गिल्ट वाला जो इमोशन है या शेम और पछतावे वाला जो या परेशानी वाला जो इमोशन है, अब यहाँ पर वो रेजिस्टेंस है। अब आप इसको रिलीज़ करोगे। जब आप गिल्ट फील करते हो, शेम फील करते हो, पछतावा फील करते हो, तो अंदर से क्या नेगेटिव फीलिंग होती है आपको पता है। अब इस जगह पर जब आप सिर्फ और सिर्फ इस इमोशन को चेंज करने के लिए इस वाली प्रेयर को करोगे तो क्या होगा कि जैसे जैसे आप ये प्रेयर करते जाओगे और इसका रिजल्ट आपको इंस्टेंटली मिलेगा। यानी ऐसा नहीं है कि आपको वेट करना पड़ेगा बहुत ज़्यादा। आप जब इसको इस्तेमाल करना शुरू करोगे आप उसी समय समझ जाओगे कि आप पहले से बेटर फील कर रहे हो। और जैसे आप इस प्रेयर का यूज़ करोगे, आप जैसे पहले से बेटर फील करोगे, आप समझ जाओगे कि आप एक लाइफ पकड़ चुके हो एक न्यू वाइब्रेशन की। और टाइम टू टाइम देखोगे आपका गिल्ट रिलीज़ होता जाएगा। आपका गिल्ट जितना रिलीज़ होगा आप अंदर से उतना हल्का फील करोगे, उतना अच्छा फील करोगे। और जितना इसको कंटिन्यू रखोगे, बहुत लंबे समय तक इसको नहीं करना होता है, एक दिन, दो दिन, हफ्ता, दस दिन या फिर मैक्सिमम एक महीना, उससे ज़्यादा किसी की ज़रूरत नहीं पड़ती इस चीज़ को करने की। आप इसको दिन भर में कभी भी कर सकते हो, अपने हिसाब से अपना टाइम आप चूज़ कर सकते हो। जस्ट फाइव टू टेन मिनट्स आप इसको दे दीजिए, इनफ होते हैं एक दिन के लिए। अब आप इस सेंटेंस को छोटा सा यूज़ कर सकते हो। सबसे पहले तो अपने माइंड में रिमाइंड कीजिए कि कौन सी बात आपको परेशान कर रही है, किस बात को लेकर के आपका गिल्ट है, आपने कोई गलती की, आपको किसी बात का पछतावा है, उस बात को जस्ट रिमाइंड कीजिए कि हाँ इस बात को लेकर के मुझे परेशानी है। और बस इतना रखिए कि हाँ मैं जानता हूँ कि इस जगह पर अब मुझे अपने गिल्ट को रिलीज़ करना है और इस जगह पर मैं अपने गिल्ट को रिलीज़ करने के लिए रेडी हूँ। मुझसे जो भी हुआ उस चीज़ के लिए मैं, या फिर जाने अनजाने में मैंने जो भी गलती की उसके लिए मैं ये प्रेयर कर रहा हूँ या कर रही हूँ। ये बोलते हुए फिर आप बोलोगे I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. अब इस बात का खास ध्यान रखना है, जब आप I am sorry, please forgive me, thank you, I love you इस फ्रेज का यूज़ कर रहे हो तो इस फ्रेज का यूज़ आप सामने वाले पर्सन के लिए नहीं कर रहे हो, किसी भी इंसान के लिए नहीं कर रहे हो। आपके अंदर एक नेगेटिव इमोशन बन के बैठा है जो आपकी लाइफ को स्पॉइल कर रहा है धीरे धीरे, जिसका हम नाम देते हैं गिल्ट, शेम या जो भी। तो आपको सामने वाले पर्सन से या बाहर वाली सिचुएशन से कोई लेना देना नहीं है। जो भी परेशानी चल रही है आपके माइंड में चल रही है, आपकी फीलिंग्स में चल रही है, तो ये आपके लिए, आपकी एक तरीके से देख लो तो अपने साथ अपना रिलेशनशिप बेटर करने वाली बात है।
तो अपने से बाहर आपको कोई मतलब नहीं रखना है, आपको बस इतना मतलब रखना है कि मेरे अंदर ये फीलिंग है गिल्ट की जिसे मुझे नहीं रखना। अब इसके बारे में आप जो बात कर रहे हो, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you, ये आप यूज़ करोगे जस्ट अपने इनर बीइंग से बात करने के लिए, अपनी अंतरात्मा से बात करने के लिए। तो इस तरीके से वापस से मैं इसको रिपीट कर देता हूँ कि सबसे पहले आप रिमाइंड करोगे कि क्या प्रॉब्लम है, किसकी वजह से ये गिल्ट आ रहा है, और गिल्ट जब आ रहा है तो आप समझ जा रहे हो कि हाँ, जाने अनजाने में मुझसे जो भी गलती हुई उसके लिए मैं ये प्रेयर कर रहा हूँ। और इंटेंशन अपने से बाहर नहीं रहेगा, अपने से बाहर कोई चीज़ नहीं देखनी है, आपको बस ये देखना है कि मेरा रिलेशन खुद के साथ बेटर होना चाहिए। और उसके बाद जस्ट आप इस एफर्मेशन को यानी इस प्रेयर को रिपीट करोगे एफर्म की तरह, यानी एफर्मेशन की तरह इसको कंटिन्यूसली बार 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 आप रिपीट करोगे, जो कि है I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. इस तरीके से आप पाँच से दस मिनट आप इसको यूज़ कर सकते हो, या फिर चाहो तो आप जैसे मोस्टली लोग 108 Affirmations यानी 108 चैंट्स भी करना पसंद करते हैं, यानी 108 बार इसका जाप करना पसंद करते हैं, तो आप वो भी कर सकते हो, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। जस्ट ये देखना है कि जब आप इसमें रिजल्ट एक्सपेक्ट करोगे तो आप एक्सपेक्टेशन सबसे पहले अपने इमोशंस में रखिएगा, क्योंकि आपके जो अंदर गिल्ट है ना वो रिलीज होगा सबसे पहले। आप इतना अच्छा फील करोगे जितना आपने पहले बहुत दिनों में या फिर नहीं किया होगा। अगर आप बहुत रेजिस्टेंस में हो तो उस फीलिंग से ही आप समझ जाओगे कि हाँ, आपने रेजिस्टेंस को रिलीज़ किया है। और जैसे जैसे आप आगे कुछ दिन तक करोगे आपको खुद समझ में आ जाएगा कि इससे आगे कंटिन्यू करने की ज़रूरत नहीं है। अब हो सकता है कि आप एक दो दिन में इसको क्लियर कर लो, हो सकता है अभी आप करो पाँच दस मिनट में ही ये चीज़ क्लियर हो जाए, हो सकता है एक हफ्ते में भी हो, हो सकता है एक महीने में भी हो जाए, उससे ज़्यादा टाइम नहीं जाएगा। अगर आपको करने की बिल्कुल इच्छा नहीं है इस प्रोसेस को, तब ये प्रोसेस आपके लिए नहीं है। अदरवाइज़ इसके अलावा और किसी भी रीज़न में ये प्रेयर आपके लिए काम कर जाएगी। यानी आपके लिए ये प्रेयर तभी काम नहीं करेगी जब आपको बिल्कुल भी इच्छा नहीं है इस प्रेयर को करने की, लेकिन आप ज़बरदस्ती करोगे तब ये आपके लिए काम नहीं करेगी। लेकिन अगर आप इस वीडियो को अच्छे से समझ गए हो और आप रेडी हो, अपनी मर्जी से इस चीज़ को करने के लिए रेडी हो और कोई बर्डन नहीं है माइंड में कि ये चीज़ मुझे करनी पड़ेगी, और ऐसे में अगर आप करते हो तो आप चाहे जैसे भी पर्सन हो, एक महीने में आप इस चीज़ को रिलीज़ कर लोगे। और मोस्टली लोग एक दिन से एक हफ्ते के बीच में इसको रिलीज़ कर लेंगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। और अगर आपको अपना पर्सनल सबलिमिनल मुझसे बनवाना हो या फिर मुझसे पर्सनल सेशन अपॉइंटमेंट लेना हो, अपनी लाइफ के किसी भी सिचुएशन को लेकर के बात करनी हो, तो आप उसके लिए पर्सनल सेशन ले सकते हो। उसके लिए आप मेरे मैनेजर अमृत को कांटेक्ट कर सकते हो उनके व्हाट्सएप नंबर पे। उनका व्हाट्सएप नंबर मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर आपका ये भी क्वेश्चन हो कि आप इसको मल्टीपल टाइम्स कर सकते हो क्या ho'oponopono prayer को, तो बिल्कुल कर सकते हो। एक दिन में दो चार बार भी आप कर सकते हो चाहो तो। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।